लोकसभा चुनाव खत्म होते ही तमाम राजनीतिक पार्टियां अब jharkhand में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव की तैयारियों में जुट गई है। जहां बात करें जेएमएम की, तो लोकसभा चुनाव में पार्टी के स्टार प्रचारक रही गांडे उपचुनाव की नवनिर्वाचित विधायक kalpana soren ने पलामू के हुसैनाबाद विधानसभा क्षेत्र में रैली कर पार्टी की तरफ से विधानसभा चुनाव का बिगुल फूंक दिया है। बात करें jharkhand की जनता की, तो चुनाव में पूरी आबादी बहुत सक्रिय रही। चुनाव की हर बारीकियों पर जनता ने अपनी पैनी नजर रखा और आखिरकार अपना मनपसंद सांसद चुन भी लिया है और अब जनता तैयार है अपना मनपसंद विधायक चुनने के लिए। फिलहाल विधायक चुनने से पहले आपको यह समझ लेना जरूरी है कि jharkhand में कुल कितने प्रमंडल हैं और उसके अंतर्गत कौन-कौन सी विधानसभा सीटें आती हैं और वो सीटें किसके लिए आरक्षित है। बिहार से अलग होकर बने इस jharkhand राज्य में कुल पाँच प्रमंडल है। चौबीस जिलों से मिलकर बने इस राज्य में कुल इक्यासी विधानसभा सीटें हैं। पांच प्रमंडलों में उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल राज्य का सबसे बड़ा प्रमंडल है। इसका मुख्यालय हजारीबाग है। इस प्रमंडल में सबसे ज्यादा सात जिले, जिनमें कोडरमा, हजारीबाग, रामगढ़, चतरा, giridh, बोकारो और dhanbad आते हैं। इस क्षेत्र में पच्चीस विधानसभा क्षेत्र हैं। इस प्रमंडल में चार सीटें एससी यानी अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं। चतरा और सिमरिया के अलावा बोकारो जिला का चंदनकियारी और giridh का जमुआ विधानसभा क्षेत्र अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है। इसके बाद आता है संथाल परगना। संथाल परगना दूसरा सबसे बड़ा प्रमंडल है जिसका मुख्यालय dumka है। इस प्रमंडल में सात जिला यानी कि साहेबगंज, पाकुड़, dumka, जामताड़ा, देवघर और godda आते हैं। इन छह जिलों में अठारह विधानसभा क्षेत्र हैं। इस प्रमंडल की सात सीटें बोरियो, बरहेट, लिट्टीपाड़ा, महेशपुर, शिकारीपाड़ा, dumka और जामा एसटी यानी कि अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है। एकमात्र देवघर विधानसभा अनुसूचित जाति यानी एससी के लिए आरक्षित है। कुल मिलाकर अठारह में से आठ सीटें आरक्षित है। तीसरे नंबर पर आता है दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल। इस प्रमंडल का मुख्यालय jharkhand की राजधानी ranchi है। इस प्रमंडल में पांच जिले यानी कि ranchi, खूंटी, गुमला, सिमडेगा और लोहरदगा आते हैं। इस इलाके में पंद्रह विधानसभा सीट है। इस प्रमंडल की पंद्रह विधानसभा में से मात्र दो सीट सामान्य वर्ग में है। कांके सीट अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है और शेष बारह सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है। ranchi, सिल्ली, हटिया ऐसे ही क्षेत्र हैं जहां सामान्य वर्ग का व्यक्ति चुनाव लड़ सकता है। खूंटी की दो, गुमला की तीन, सिमडेगा की दो और लोहरदगा की एक सीट अनुसूचित जनजाति या कहे एसटी श्रेणी के लोगों के लिए आरक्षित है।
कोल्हान jharkhand का सबसे नया प्रमंडल है। इसके अंतर्गत तीन जिले यानी कि पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां आते हैं। कोल्हान प्रमंडल का मुख्यालय चाईबासा पड़ता है। इस प्रमंडल में चौदह विधानसभा क्षेत्र हैं। पश्चिमी सिंहभूम जिले की सभी पांच सीटें और सरायकेला खरसावां की तीन में से दो सीटें एसटी वर्ग के लिए आरक्षित हैं। पूर्वी सिंहभूम में छह विधानसभा सीट है, जिनमें दो एसटी के लिए और एक एससी के लिए आरक्षित है। सबसे आखिर में आता है पलामू प्रमंडल। यह प्रमंडल तीन जिलों को मिलाकर बनाया गया है। इसके अंतर्गत तीन जिले यानी कि पलामू, लातेहार, गढ़वा आते हैं। इस प्रमंडल में नौ विधानसभा क्षेत्र हैं। सबसे ज़्यादा पांच लोकसभा सीट पलामू जिले में है। इसमें छतरपुर एसटी के लिए आरक्षित है। लातेहार में दो सीट है। मनिका एसटी सीट के लिए आरक्षित है, तो वहीं लातेहार एससी सीट के लिए गढ़वा जिला में दो विधानसभा सीटें आती हैं। इसमें कोई भी सीट आरक्षित नहीं है। फिलहाल आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर तमाम खबरें और जानकारियां हम आप तक लगातार पहुंचाते रहेंगे। हमारी यह जानकारी आपको कैसे लगी हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। और हमारे जो नए साथी हैं जो अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। और इसके साथ ही हमारा और एक चैनल है दी ग्राम सभा, जो Loktantra19 का पुराना चैनल है, वो भी अब आपके सामने आ चुका है। आप वहां भी जाकर सब्सक्राइब, लाइक, फॉलो, शेयर कर सकते हैं। फिलहाल हम आपसे लगातार मिलते रहेंगे, लेकिन अभी इस वक्त के लिए जोहार रहेगा।